Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे combined technical service exam जो आपके 26 मार्च को होने हैं, उसके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और आप सभी लोगों के लिए प्लेलिस्ट बनी है। यदि आप चाहें तो जितने भी क्वेश्चन या जितनी भी चीज़ें combined technical service exam से रिलेटेड होंगी आपको वहाँ पर एक बार में मिल जाएंगी। आइए हम इसमें क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपको बहुविकल्पीय के रूप में प्रश्न दिए जा रहे हैं। कोशिश करिए कि मेरे आंसर करने से पहले आप लोग इसके आंसर दे पाएँ। देखिए, पहला है आपका कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो चार ऑप्शन दिए हैं। वास्तविक तथा सीधा होता है, वास्तविक तथा उल्टा होता है, काल्पनिक तथा सीधा होता है, काल्पनिक तथा उल्टा होता है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा राइट आंसर होगा। तो राइट आंसर होगा आपका सी, काल्पनिक तथा सीधा होता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक तथा सीधा होता है। नेक्स्ट देखते हैं, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की कितनी होती है? आधी होती है, दोगुनी होती है, तीन गुनी या चौगुनी? बताना है आपको किसका राइट आंसर क्या होगा। तो गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की जो है आधी होती है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट है, हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? मतलब कुल मिला के पूछा गया है, जो आ, पूछा गया कि हजामत बनाते समय मतलब जो सेविंग और ये सब चीज़ें होती है उसको करते समय किस दर्पण का प्रयोग करते हैं। सीधा सा इसका मतलब ये है, आपको बताना है कि उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, अवतल दर्पण या गोलीय दर्पण। तो तीसरे का राइट आंसर आपका हो जाएगा अवतल दर्पण। आइए आगे बढ़ते हैं। द्रव का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। द्रव का आपेक्षिक घनत्व किसमें मापते हैं? हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, रेनगेज, आर्डोमीटर। आपको बताना है। तो फोर का राइट आंसर आपका हो जाएगा हाइड्रोमीटर। आगे बढ़ते हैं। दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? ये कई बारी मैंने कराया है तो आपको याद होगा कि लैक्टोमीटर। आगे बढ़ते हैं। मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, तो जो मोटर गाड़ी चलाने वाला चालक है, ड्राइवर, उसके सामने जो लगा होता है दर्पण वो किस प्रकार का होता है वो आपको बताना है। तो सिक्स का राइट आंसर आपका क्या होगा? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या एक लेंस। तो वो होता है उत्तल दर्पण। आगे बढ़ते हैं। फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक होता है। फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक होता है क्या होता है? अवतल लेंस होगा, उत्तल लेंस और उत्तल दर्पण या अवतल लेंस बताना है आपको। तो सेवन का राइट आंसर आपका हो जाएगा उत्तल लेंस होता है। आगे बढ़िए। पानी में हवा का बुलबुला किस तरह का कार्य करता है या किस प्रकार का व्यवहार करता है? पानी में जो है हवा का बुलबुला उत्तल दर्पण की तरह व्यवहार करेगा, अवतल, उत्तल लेंस या अवतल लेंस की तरह करेगा। तो एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा अवतल लेंस की की तरह वो कार्य करेगा। आप इसको दो तीन बार जब तक नहीं पढ़ेंगे, नहीं सुनेंगे, याद नहीं होंगे चीज़ें। यदि आपने पहले से थ्योरी चीज़ें नहीं पढ़ी हैं तो। अब आपके पास इतना वक्त नहीं है कि आप सारी चीज़ों को थ्योरी में पहले पढ़िए। ये उन्हीं लोग के लिए हो सकता है जो पहले से पढ़े हों, आपके पास नोट्स हों, उसको रिवीजन करिए। आगे बढ़ते हैं। इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है तो हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। आगे बढ़ते हैं। भूकंप मापी यंत्र है तो भूकंप मापी यंत्र क्या है? सिस्मोग्राफ है, कार्डियोग्राफ है, स्ट्रोबोस्कोप है या डिक्टाफोन है? तो ऑप्शन नंबर क्या सही होगा? टेन का, तो सिस्मोग्राफ। आगे ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है तो ध्वनि की तीव्रता किसमें मापते हैं? ये आप सबको पता होगा, तो डेसिबल में मापते हैं। नेक्स्ट, मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब? वास्तविक एवं सीधा होगा, वास्तविक एवं उल्टा, काल्पनिक एवं सीधा, काल्पनिक एवं उल्टा। तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा वास्तविक एवं उल्टा होता है मानव रेटिना पर बना हुआ प्रतिबिंब। आगे बढ़िए, जब कोई वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बन तो बने हुए प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी? तो इसमें दो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, आप कुछ भी ले लीजिए। मान लीजिए सी ऑप्शन आपका तीन या चौथे का चार, इसका मेन राइट आंसर आपका हो जाएगा अनंत बनती है, याद रखेंगे। जितने भी आपको मैं क्वेश्चन कराती हूँ वो किसी एग्जाम में पूछे ही गए प्रश्न होते हैं, अगर कुछ को छोड़ दिया जाए तो ध्यान रखेंगे। तो अधिकतर चांसेस होते हैं रिपीटेड प्रश्न आने की, इस वजह से मैं आपको इसी सब प्रैक्टिस सेट को करा रही हूँ। आगे बढ़िए, अगला दिया हुआ है, हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्टेथोस्कोप। आगे बढ़िए, वायुमंडलीय दाब की माप की जाती है, जो वायुमंडलीय दाब है उसकी माप कैसे करेंगे? लैक्टोमीटर, मैनोमीटर, आर्डोमीटर, बैरोमीटर, किसके द्वारा होगा? तो फिफ्टीन का राइट आंसर होगा बैरोमीटर। नेक्स्ट, सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है, जो सरल सूक्ष्मदर्शी होती है उसमें वस्तु को कैसे रखते हैं? तो लेंस और प्रकाश केंद्र के बीच में, तो ऑप्शन नंबर ए ही सही होगा, लेंस और प्रकाश केंद्र के बीच में। वस्तु सॉरी वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का प्रयोग करते हैं? वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने के लिए कुछ किस उत्प्रेरक का प्रयोग करेंगे? सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा निकिल का। नेक्स्ट, अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? अट्ठारह का राइट आंसर आपका हो जाएगा लौह चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। अगला देखते हैं, देखिए अगला दिया हुआ है, अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक, सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है। जब वस्तु है, आपको ये बताना है कि अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक, सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनेगा। कब बनेगा? जब वस्तु की पोजीशन क्या होगी, कहाँ पर रखा रहेगा वस्तु, अनंत पर, फोकस पर, ध्रुव पर, और डी ऑप्शन है फोकस और ध्रुव के बीच में। तो 19 का जो है आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप सबको बताना है। फोकस और ध्रुव के बीच में राइट आंसर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। रक्त का दाब किस यंत्र से मापा जाता है? रक्त का दाब किस यंत्र से मापते हैं? पायरोमीटर या गैल्वेनोमीटर, एनीमोमीटर या है स्फेग्मोमैनोमीटर। तो 20 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, स्फेग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है। जो ट्रांसफार्मर होता है उसका क्रोड किससे बना होगा? नर्म लोहा से, तांबा या निकल से, या तो स्टेनलेस स्टील का बना होता है। तो 21 का राइट आंसर आपका हो जाएगा नर्म लोहे से। नर्म लोहे का बना होता है ट्रांसफार्मर का क्रोड। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है आपको बताना है। चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के के नियम पर, स्वप्रेरण के सिद्धांत पर, इनमें से कोई नहीं। तो 22 का राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पर ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित होता है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है, जो ट्रांसफार्मर है वो किस लिए प्रयुक्त होता है? एसी को डीसी में बदलने के लिए, डीसी को एसी में बदलने के लिए, डीसी वोल्टेज में उपचयन या अपचयन करने के लिए, या एसी वोल्टेज में अपचयन या अपचयन करने के लिए। आपको बताना है कि ट्रांसफार्मर किस लिए प्रयुक्त होता है। 23 का राइट आंसर हो जाएगा डी, एसी वोल्टेज में, एसी वोल्टेज में उपचयन या अपचयन करने के लिए। इस वीडियो में सिर्फ इतने ही क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नए क्वेश्चन लेके फिर हाजिर होंगे। जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आएगा वैसे ही मैं आपको लॉन्ग वीडियोस प्रोवाइड करूँगी जिसमें आपके काफ़ी चीज़ें कवर हो जाया करेंगी। ये आपके अभी आप लोग अपने तरीके से भी रिवीजन करते रहिए। ये बीच में आपको जो वीडियो दिए जाते हैं इससे आप अपने स्तर को चेक कर सकते हैं कि आपकी कितनी तैयारी है। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।